ऑल इज़ वेल प्यारे बच्चों। आज हम हिंदी वसंत भाग दो से अगला चैप्टर पार्ट अठारह, संघर्ष के कारण मैं तुनुक मिजाज हो गया। धनराज पिल्लई जो कि हॉकी खिलाड़ी हैं। हॉकी के इस महान खिलाड़ी के बारे में हम इस पाठ में पढ़ेंगे। संघर्ष के कारण मैं तुनुक मिजाज हो गया। तुनुक मिजाज होना मतलब कि चिढ़ जाना छोटी छोटी बातों पर। तो धनराज पिल्लई जो हैं वो ये कह रहे हैं, ये उन्हीं का सेंटेंस है कि संघर्ष के कारण मैं तुनुक मिजाज हो गया। मतलब उनके जीवन में इतने संघर्ष आए कि वे इस प्रकार के बिहेवियर के हो गए। बच्चों, इस पाठ का माइंड मैप इस प्रकार से है। वाक्यांशों का प्रयोग इसमें है, त्याग की भावना बताई गई है, संज्ञा सर्वनाम है, गांव की और क्षेत्रीय बोलियों का मिश्रण हम इसमें पढ़ेंगे और शब्दार्थ, नए शब्द। संघर्ष के कारण मैं तुनक मिजाज हो गया। धनराज हॉकी के सुप्रसिद्ध खिलाड़ी थे और जब वे 35 वर्ष के हुए तो विनीता पांडे द्वारा उनका एक साक्षात्कार लिया गया, मतलब एक इंटरव्यू लिया गया। हम उसी इंटरव्यू को इस पाठ में पढ़ेंगे। इसमें धनराज पिल्लई के बचपन से लेकर अब तक की प्रमुख घटनाओं का वर्णन किया गया है। धनराज पिल्लई का बचपन खिड़की पुणे की तंग गलियों में व्यतीत हुआ। खिड़की गांव का नाम है या खड़की हम कह सकते हैं। चित्र में आप देख रहे हैं खड़की। पुणे की तंग गलियों में व्यतीत हुआ, बीता और वे मुंबई के हीरानंदाजी पवई कॉम्प्लेक्स में महाराष्ट्र सरकार द्वारा दिए गए फ्लैट में अब वो रहते हैं। उनका जो बचपन था वो शुरू हुआ खड़की के छोटे से गांव की तंग गलियों से और उसके बाद वे जब प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी बने तो वे फिर कॉम्प्लेक्स में महाराष्ट्र सरकार ने उन्हें एक फ्लैट दिया मुंबई में, जहां पर वो रहने के लिए आए। धनराज पिल्लई का बचपन अनेक कठिनाइयों से भरा हुआ था। उनका परिवार बहुत ही गरीब था। उनके दोनों बड़े भाई हॉकी खेलते थे। धनराज भी हॉकी खेलना चाहते थे, परंतु उनके पास हॉकी स्टिक खरीदने के लिए भी पैसे नहीं थे। इतनी गरीबी थी। वह अपने साथियों की स्टिक उधार मांगकर खेला करते थे। जब इनके बड़े भाई का भारतीय कैंप में चुन चुनाव हुआ या वो चुन लिए गए तो धनराज को उन्होंने अपनी पुरानी स्टिक दे दी, जो कि धनराज के लिए बहुत ही अमूल्य थी, क्योंकि अब वो स्टिक उनकी अपनी थी, उनको अब किसी से खेलने के लिए स्टिक मांगने की आवश्यकता नहीं थी। तो वो उस पुरानी स्टिक में ही धनराज बहुत ही खुश हो गए। अब ये तो उनके बचपन की बात।
बचपन में अपने दोस्तों से हॉकी मांगा करते थे, फिर बड़े भाई के द्वारा उनको उनकी पुरानी स्टिक दे दी गई। आगे वे बताते हैं कि उनकी माता से उन्हें बहुत ही प्रेरणा मिली, चाहे भारत हो या विदेश हो, रात में सोने से पहले वे अपनी माता से ज़रूर बात करते थे। अपनी बड़ी भाभी कविता को भी वे अपनी माँ के समान मानते हैं और उन्हें अपनी प्रेरणा स्रोत बताया है। उनका भी उनके जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है, माँ के साथ साथ बड़ी भाभी जी का। धनराज कृत्रिम घास पर पहली बार राष्ट्रीय खेलों में 1988 मतलब 1988 में वे नई दिल्ली आने पर खेले, जो कृत्रिम घास के मैदान होते हैं। वे बार बार उस मैदान को छूकर देख रहे थे कि ये कृत्रिम घास कैसे उगाई गई है। उनके पास उनके जीवन में सबसे पहली कार एक सेकेंड हैंड अरमाड़ा थी, जो उनको पहले एम्प्लॉयर ने दी थी। वे मुंबई की लोकल ट्रेन में सफ़र करते थे। एक बार एक पत्रकार ने उनकी फ़ोटो भीड़ भरे प्लेटफॉर्म पर खींची और उसे अखबार में छाप दिया और साथ में लिखा कि हॉकी प्लेयर पिल्ले अभी भी लोकल ट्रेन में सफ़र करता है। वे इससे हमें ये पता चलता है बच्चों कि वे अपनी कमाई को व्यर्थ नहीं गंवाते थे। उन्होंने पैसा जमा करके अपनी बहन की शादी की। माँ को हर महीने पैसे भेजा करते थे। आज उनके पास फोर्ड आइकॉन गाड़ी है जो उन्होंने 2002 में खरीदी। पहले तो वे अपने परिवार के आर्थिक तंगी दूर करने में लगे रहे। तो बच्चों, ये था धनराज पिल्लई का जीवन परिचय। कुछ नए शब्द इस प्रकार से हैं। तुनक मिजाज मतलब चिड़चिड़ा हो जाना, कष्ट साध्य मतलब कष्ट देने वाला, जुझारू कहा है संघर्ष करने वाला। जैसे हॉकी के ये सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी धनराज बचपन से ही जुझारू किस्म के रहे। कृत्रिम मतलब बनावटी, शोहरत प्रसिद्धि को कहा है, हैसियत सामर्थ्य को कहा है, कद्र आदर, उम्मीद आशा, फिसड्डी जिससे कुछ भी करते धरते न बनता हो, मायूसी का मतलब होता है निराशा। बच्चों, इस पाठ से हमें यह प्रेरणा मिलती है या हम धनराज पिल्लई के जीवन से ये प्रेरणा लेते हैं कि कुछ लोग जो है प्रसिद्धि पाकर अहंकारी हो जाते हैं, जो कि सही नहीं है। प्रसिद्धि मिलने पर भी हमें हमेशा विनम्र बने रहना चाहिए, क्योंकि विनम्र बने रहने से मनुष्य सम्मान पाता है और धनराज पिल्लई हमेशा विनम्र बने रहे और अपना जीवन उन्होंने एक सादा जीवन उच्च विचारों के साथ जिया। तो बच्चों, आपको यह पाठ समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।